Hi everyone, welcome to lectures. So B L L B जो इंटीग्रेटेड कोर्स होता है पाँच साल का, या फिर जो LLB होता है तीन साल का, उस कोर्स की जो entrance exam है CUET, आज हम CUET के बारे में बात करेंगे। और CUET that is common universities entrance test के बेसिस पे जितने भी पार्टिसिपेटिंग इंस्टीट्यूट्स या Central Universities है या other state and private universities है जो इस बार पार्टिसिपेट करने वाली है या फिर CUET score card accept करने वाली है फॉर BA LLB और LLB, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। सो, सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ मैं आपको पहले ही बता देती हूँ, जो दिल्ली यूनिवर्सिटी है वहाँ पे जो LLB होता है आ, वो आपको पीजी कोर्स में करवाया जाता है। और LLB को हम ये नहीं कह सकते ये आपका यूजी कोर्स है कि पीजी कोर्स है, it's totally depends upon the universities, क्योंकि जो पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी है वो क्या डिफाइन कर रही है LLB को, क्या वो यूजी कैटेगरी में रख रही है LLB को या फिर वो पीजी कैटेगरी में, ठीक है। सो ये डिपेंड करता है, राइट। तो यहाँ पे कुछ LLB है तीन साल का, आ, मतलब कुछ Central Universities है जो तीन साल का LLB कोर्स ऑफर करेगी थ्रू CUET। तो अगर आप CUET के थ्रू ग्रेजुएशन के बाद LLB LLB करना चाहते हैं या फिर ट्वेल्थ के बाद BA LLB या BBA LLB करना चाहते हैं, जो कि इंटीग्रेटेड प्रोग्राम होता है पाँच साल का, तो जो भी कोर्स करना चाहते हैं CUET के थ्रू, वीडियो को पूरा देखिए, डेफिनेटली सारी चीज़ें क्लियर होने वाली है। और सारे Central Universities मैं आपको बताऊंगी, हाँ, अगर कुछ छूट भी जाता है तो वो आप हमें कमेंट करके बता देना, ठीक है। एंड अदर जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है जो CUET एक्सेप्ट करेगी उसके बारे में भी मैं यहाँ पे आपको बता दूँगी ताकि आपको कोई डाउट ना रहे, राइट। आइए स्टार्ट करते हैं।
पहला है आसाम यूनिवर्सिटी और यहाँ से फाइव ईयर का integrated B L L B course करने के लिए आपके ट्वेल्थ में मिनिमम फिफ्टी परसेंटेज होनी चाहिए। किसी भी बैकग्राउंड से आपने ट्वेल्थ पास किया है आप एलिजिबल हो। इंग्लिश में आपके मिनिमम फोर्टी फाइव परसेंटेज होना कंपलसरी है। और यहाँ पे आप जो CUET का एग्जामिनेशन देने वाले हैं इसमें आपको इंग्लिश लैंग्वेज टेस्ट देना है जो कि सेक्शन फर्स्ट ए में है, और बाकी आपको जी के यानी कि जो जनरल टेस्ट है वो आपको देना पड़ेगा। इसके बाद है बाबा साहब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी और यहाँ से B L L B honours course करने के लिए आपके अगेन ट्वेल्थ में मिनिमम फिफ्टी परसेंटेज होनी चाहिए, कोई भी बैकग्राउंड है आप एलिजिबल हो। और S C S T P W D category के लिए मिनिमम फोर्टी फाइव परसेंटेज रिक्वायर्ड है। सो, यहाँ पे जो आपको CUET के लिए डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट चूज़ करना है वो इनमें से आप कोई भी एक चूज़ कर सकते हो, legal studies, computer science, economics, geography, history या पॉलिटिकल साइंस। इसमें से आपको सिर्फ एक ही चूज़ करना है। Total twenty seven domain specific subject है और उसमें से मैक्सिमम आप सिक्स सब्जेक्ट ऑप्ट कर सकते हैं। बट फिलहाल यहाँ पे बाबा साहब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी के लिए आपको सिर्फ एक सब्जेक्ट चूज़ करना है। उसके बाद नेक्स्ट है बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, बी एच यू से बी एल एल बी करने के लिए आपके ट्वेल्थ किसी भी स्ट्रीम से है आप एलिजिबल हो। यहाँ पे अगर आपने ग्रेजुएशन या पोस्ट ग्रेजुएशन या फिर ट्वेल्थ ओपन यूनिवर्सिटी से किया है और बिना किसी बेसिक क्वालिफिकेशन के तो आप एलिजिबल नहीं हो, ठीक है। तो रेगुलर वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं और इसके लिए आपको हिंदी या फिर इंग्लिश इसमें से कोई एक लैंग्वेज टेस्ट आपको देना होगा सेक्शन फर्स्ट ए में से।
और लीगल स्टडीज़, जनरल टेस्ट ये आपको देने पड़ेंगे। नेक्स्ट है सेंट्रल यूनिवर्सिटी ऑफ कश्मीर और यहाँ पे बी एल एल बी करने के लिए आपको सिर्फ जनरल टेस्ट देना है सेक्शन थर्ड और ट्वेल्थ में आपके कम से कम फिफ्टी परसेंटेज होने चाहिए। Again S C S T P W D O B C category के लिए मिनिमम फोर्टी फाइव परसेंटेज रिक्वायर्ड है। कोई भी स्ट्रीम है आप एलिजिबल हो। इसके बाद है central university of south Bihar और यहाँ पे आप अगर बी एल एल बी करना चाहते हैं तो आपके ट्वेल्थ में कम से कम फोर्टी फाइव परसेंटेज है general O B C E W S के लिए और S C S T P W D के लिए मिनिमम फोर्टी परसेंटेज है, आप एलिजिबल हो। लेकिन यहाँ पे आपको कौन सा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन ऑप्ट करना है CUET के लिए, उसका आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना है। आप यहाँ पे देख सकते हैं सेक्शन फर्स्ट ए से आपको इंग्लिश कंपलसरी देना है, ठीक है, इसमें कोई ऑप्शन नहीं है। एंड उसके बाद सेक्शन सेकंड जो है इसमें आपके पास बहुत सारे ऑप्शन है, फर्स्ट सेकेंड थर्ड, ठीक है, ये जो है आप इसका एक कॉम्बिनेशन समझ सकते हो। सेकंड में आप देख सकते हो legal studies plus accountancy plus business studies plus economics, ठीक है, ये कॉमर्स स्ट्रीम स्टूडेंट्स के लिए, अगर आप कॉमर्स स्ट्रीम से है तो आपको ये कॉम्बिनेशन लेना है, ठीक है। बाकी आर्ट्स स्ट्रीम के लिए legal studies plus history plus political science and economics, ये कॉम्बिनेशन आर्ट्स स्ट्रीम को लेना है। और अगर आप साइंस स्ट्रीम से हैं तो आपको legal studies plus physics plus chemistry and biology और जो मैथ्स है इनमें से कोई एक लेना है। तो I hope आपको क्लियर हो गया है कि आपको डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट में से क्या चूज़ करना है। जो भी आपका स्ट्रीम है उसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पे कॉम्बिनेशन लेना है फर्स्ट सेकंड थर्ड में से, ठीक है। सेक्शन थर्ड सबको देना है, सभी के लिए कंपलसरी है general test. So English and general test सबके लिए कंपलसरी है। बाकी सेक्शन सेकंड यानी कि डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट में से आप अपने स्ट्रीम के अकॉर्डिंग चूज़ करेंगे, ठीक है। इसके बाद है नंबर सिक्स पे डॉक्टर हरि सिंह गौर विश्वविद्यालय और यहाँ पे basically B L L B and L L B जो ग्रेजुएशन के बाद होता है वो भी है। तो पाँच साल का भी LLB कर सकते हैं बी एल एल बी और तीन साल का भी LLB कर सकते हैं, लेकिन ये आपके क्वालिफिकेशन पे डिपेंड करेगा। अगर आप ट्वेल्थ पास हो then आप बी एल एल बी कर सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको इंग्लिश एंड जनरल टेस्ट देना है। So twelfth pass student B L L B कर सकता है जो कि पाँच साल का इंटीग्रेटेड कोर्स होता है। और अगर कोई स्टूडेंट ग्रेजुएट है, मतलब आपने ग्रेजुएशन कर लिया है और कम से कम फोर्टी फाइव परसेंटेज है E W S O B C and general category के स्टूडेंट के लिए है ये, एंड बाकी S C S T P W D के लिए फोर्टी परसेंटेज रिक्वायर्ड है ग्रेजुएशन में अगर आप LLB करना चाहते हैं तीन साल का। सो तीन साल के LLB के लिए आपको हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही सब्जेक्ट देने हैं लैंग्वेज टेस्ट में और आपको जनरल टेस्ट देना है। जनरल टेस्ट में आपके कैसे क्वेश्चंस आएंगे वो आप यहाँ पे देख सकते हैं। नेक्स्ट है नॉर्थ ईस्टर्न हिल यूनिवर्सिटी, यहाँ पे भी सेम क्राइटेरिया है, बी एल एल बी है पाँच साल का और तीन साल का LLB है। तो बी LLB के लिए आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए with minimum fifty percentage and यहाँ पे मैक्सिमम आपकी twenty one years age limit रहेगी। अगर आपका एज ट्वेंटी वन से क्रॉस करता है देन आप एलिजिबल नहीं हो बी LLB के लिए। यहाँ पे minimum forty five percentage S C S T category के लिए, ठीक है। बाकी एस सी एस टी को यहाँ पे एज का भी रिलैक्सेशन मिल जाता है दो साल के लिए। अगर आप LLB करना चाहते हैं ग्रेजुएशन के बाद तो आपने किसी भी स्ट्रीम से ग्रेजुएशन किया है, मिनिमम फिफ्टी फोर्टी फाइव परसेंटेज है एंड एस एस टी के लिए फोर्टी परसेंटेज है, तो आप यहाँ पे LLB कर सकते हैं। सो, दोनों ही स्टूडेंट को यहाँ पे जनरल टेस्ट ही देना है और कोई लैंग्वेज टेस्ट या फिर डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट यहाँ पे आपको ऑप्ट नहीं करना है CUET के लिए। नेक्स्ट है राजीव गांधी यूनिवर्सिटी। यहाँ पे सिर्फ बी LLB कोर्स है जिसके लिए आप ट्वेल्थ पास होने चाहिए। इंग्लिश आपको देना है लैंग्वेज टेस्ट में, उसके बाद political science, sociology, history and concern law subjects, ये सारे ही आपको ऑप्ट करने हैं। इसमें आपके पास ऑप्शंस नहीं है, ये सारे कंपलसरी है। सो डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट में आपको political science, sociology, history and जो लॉ Subjects हैं वो आपको चूज़ करना पड़ेगा। नेक्स्ट है यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद और यहाँ पे बी LLB के लिए आपको लीगल स्टडीज़ या फिर आप लीगल एप्टीट्यूड दे सकते हैं। ये आपको डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट में मिल जाएगा और यहाँ पे ट्वेल्थ आप पास होने चाहिए मिनिमम फोर्टी फाइव परसेंटेज से। इसके बाद ये सारे आपके Central Universities है, इतने ही Central Universities है जिसमें आप बी LLB या फिर LLB कोर्स कर सकते हैं, जो कि मैंने आपको बता दिया है किस यूनिवर्सिटी में LLB तीन साल का कोर्स है और कहाँ पे पाँच साल का इंटीग्रेटेड बी LLB या फिर बी बी LLB है। तो अभी तक आपने B B L L B नहीं देखा है। अब मैं आपको जो अदर यूनिवर्सिटीज़ बताऊंगी, जो पार्टिसिपेटिंग यूनिवर्सिटीज़ है, जो CUET इस पर एक्सेप्ट करने वाली है, वहाँ पे कई सारी यूनिवर्सिटी में B A and B B L L B B है। तो पहला है आपका बी एम एल मंजुल यूनिवर्सिटी, यहाँ पे आप B B A plus B L L B कर सकते हैं, ठीक है। सो दैट्स योर चॉइस। सभी के लिए आपको जनरल टेस्ट ही देना है। उसके बाद है गलगोटियाज यूनिवर्सिटी, यहाँ पे भी आपका B L L B and B B L L B होता है। ट्वेल्थ में आपके मिनिमम फिफ्टी फाइव परसेंटेज होनी चाहिए दोनों में से कोई भी कोर्स करने के लिए। यहाँ पे स्ट्रीम मैटर नहीं करेगा, आप किसी भी स्ट्रीम से आप बी LLB भी कर सकते हैं, आप B B L L B भी कर सकते हैं, बट आपको जनरल टेस्ट नहीं देना है। यहाँ पे आपको सिर्फ इंग्लिश का टेस्ट देना होगा CUET में, ठीक है। एंड यहाँ पे आप LLB भी कर सकते हैं ग्रेजुएशन के बाद, और ग्रेजुएशन में अगर फिफ्टी परसेंटेज है तो आप इंग्लिश टेस्ट के थ्रू गलगोटियाज यूनिवर्सिटी से तीन साल का LLB कर सकते हैं। नेक्स्ट है आईआईएमटी यूनिवर्सिटी, यहाँ पे आप LLB तीन साल का कर सकते हैं एंड पाँच साल का इंटीग्रेटेड LLB कर सकते हैं। सो मेंशन नहीं है कि यहाँ पे बी LLB है या बी बी LLB है, तो वो आईआईएमटी यूनिवर्सिटी के ब्रोशर में आपको समझ में आएगा, ठीक है। सो पाँच साल का इंटीग्रेटेड LLB कोर्स है जो कि ट्वेल्थ के बाद आप कर सकते हैं, फोर्टी फाइव परसेंटेज रिक्वायर्ड है।
एंड ग्रेजुएशन में भी आपके कम से कम 45 परसेंटेज होनी चाहिए। तीर्थंकर महावीर यूनिवर्सिटी में B B L L B and B L L B है, लेकिन B B L L B के लिए सिर्फ science and commerce stream student he apply कर सकते हैं विद मिनिमम 45 परसेंटेज एंड दोनों ही B B L L B, B L L B के लिए आपको जनरल टेस्ट देना है। जगन्नाथ यूनिवर्सिटी बहादुरगढ़ हरियाणा में आपका सिर्फ बी एल एल बी है, जिसके लिए आपको इंग्लिश का टेस्ट देना है। उसके बाद है जगन्नाथ यूनिवर्सिटी, यहाँ पे आपका B L L B and B B L L B है, यहाँ पे भी आपको इंग्लिश का टेस्ट ही देना है। सो, अब आपको ये क्लियर हो गया होगा कि किस Central Universities के लिए आपको कौन सा सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन चूज़ करना है CUET में, सो that आपका एडमिशन हो पाए। तो एडमिशन के लिए भी आपकी Eligibility कंडीशन है जो अभी हमने इस वीडियो में देखा। तो कोई भी डाउट है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं, आप हमें इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया है तो शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much and take care.